दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, बिहार के नौ जिलों में आज होगी भारी बारिश, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। जी हां, पिछले तीन दिनों से सूबे में कहीं भारी तो कहीं अति भारी बारिश का सिलसिला जारी है। अगले चौबीस घंटे में नौ जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। पिछले चौबीस घंटों में राज्य के ग्यारह जिलों में भारी बारिश हुई। सबसे ज्यादा बारिश मुजफ्फरपुर के बरैया में दो सौ तैंतीस दशमलव पाँच मिलीमीटर दर्ज की गई। नवादा के नरहट में एक सौ चालीस मिलीमीटर, वैशाली के महुआ में एक सौ पैंतालीस मिलीमीटर और पश्चिमी चंपारण के चटिया में एक सौ अड़तीस दशमलव चार मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। मौसम विभाग ने राज्य के कई जिलों में आज ठनका गिरने का भी अलर्ट जारी किया है। आपको बता दें कि मौसम विभाग ने जिन जिलों के लिए अलर्ट जारी किया है उनमें मधुबनी, दरभंगा, सहरसा, किशनगंज, कटिहार, सुपौल, अररिया, मधेपुरा और पूर्णिया शामिल है। दूसरी तरफ बिहार में बाढ़ का कहर, नालंदा, बेगूसराय और भभुआ में घरों में घुसा पानी, हजारों लोग हुए परेशान। जी हां, बिहार के कई जिलों में बाढ़ ने कहर ढाया हुआ है। नालंदा, बेगूसराय और भभुआ समेत कई जिलों में बाढ़ से तबाही मची है। नालंदा में सकरी, जिरायन, पंचानिया नदी उफान पर है। बाढ़ का पानी इलाके में पहुंच गया है। वहीं बिहार शरीफ, कतरीसराय, गिरिकाय और अस्तवा प्रखंडों के बाद रहुई और प्रखंड भी बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। बेगूसराय में लगातार तीन दिन से हो रही बारिश से लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। कई निचले इलाकों में पानी भर गया है, इससे लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इसके अलावा भभुआ में अपनी खूबियों के कारण अक्सर सुर्खियों में रहने वाला Adarsh plus two girls high school बारिश के सीजन में खामियों के घेरे में है। दो दिन से लगातार हो रही बारिश की वजह से स्कूल के प्रधानाचार्य कक्ष समेत पांच कमरों में पानी घुस गया है। अगली बड़ी खबर, नालंदा और नवादा के बाढ़ प्रभावित इलाकों का सी एम नीतीश ने किया निरीक्षण, अधिकारियों को दिए आवश्यक निर्देश। जी हां, लगातार हो रही बारिश के बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल नालंदा और नवादा का दौरा किया। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का निरीक्षण के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ जल संसाधन मंत्री संजय झा भी मौजूद थे। मीडिया से बातचीत के दौरान मुख्यमंत्री ने कहा कि जैसे ही बाढ़ जैसी स्थिति की जानकारी मिले, हम तुरंत दल बल के साथ बाढ़ प्रभावित इलाकों का निरीक्षण करने के लिए निकल पड़े। आगे फिर इसी तरह की भयावह स्थिति उत्पन्न न हो, इसे लेकर कार्य किए जाएंगे। बाढ़ के कारण जहां जहां तटबंध टूटे हैं, इसके अलावा जो भी नुकसान हुआ है उसे भी ठीक किया जाएगा।
अगली बड़ी खबर, चिराग को बड़ा झटका, चुनाव आयोग ने चुनाव चिन्ह बंगला फ्रीज किया, लोजपा के नाम का भी नहीं कर पाएंगे उपयोग, दोनों गुटों पर पाबंदी। जी हां, अपने चाचा से लड़ाई लड़ रहे चिराग पासवान को बड़ा झटका लगा है। चुनाव आयोग ने लोजपा का चुनाव चिन्ह बंगला को फ्रीज कर दिया है। अब चिराग पासवान या पारस कोई भी इस चुनाव चिन्ह का उपयोग नहीं कर पाएगा। दोनों में से कोई भी गुट लोक जनशक्ति पार्टी के नाम का भी उपयोग नहीं कर पाएगा। चुनाव आयोग ने कल ये आदेश जारी कर दिया है। दरअसल लोजपा का असली अध्यक्ष कौन है, इस विवाद की सुनवाई चुनाव आयोग में चल रही थी। चिराग पासवान और पशुपति कुमार पारस दोनों ने चुनाव आयोग के समक्ष ये दावा कर रखा था कि पार्टी के असली अध्यक्ष वही है और उनके नेतृत्व वाले गुट को ही मान्यता मिलनी चाहिए। आयोग ने दोनों के दावों की पड़ताल की थी और ये आदेश जारी किया है। बिहार में वैक्सीनेशन सुपरहिट, बारिश में भीग कर सेंटर पहुंचे लोग, आठ घंटे में अठारह लाख को लगा टीका, महाअभियान में टूटा रिकॉर्ड। जी हां, गांधी जयंती पर शनिवार को आयोजित मेगा वैक्सीनेशन में रिकॉर्ड टूट गया। महज आठ घंटे में अठारह लाख लोगों ने वैक्सीनेशन कराया। खराब मौसम के बाद भी लोग बारिश में भीग कर वैक्सीनेशन सेंटर पहुंचे और कोरोना से आज़ादी का टीका लगाया। शाम चार बजे तक बिहार में अठारह लाख अंठानवे हजार तिहत्तर लोगों ने टीका लगवाया। अब तक कुल पाँच करोड़ चौसठ लाख अठासी हजार तीन सौ सतहत्तर लोगों को टीका लग चुका है। बड़ी खबर, पटना चिड़ियाघर में टिकट का नहीं लगेगा एक भी रुपया, सरकार का ऐलान, फ्री में चिड़ियाखाना घूमेंगे लोग। जी हाँ, अगर आप पटना में चिड़ियाखाना घूमना चाहते हैं तो आपके लिए एक खुशखबरी है। अब आप अपने घर के परिवार के सदस्यों और बच्चों के साथ फ्री में पटना के चिड़ियाघर घूम सकते हैं। टिकट कटाने के लिए आपको एक रुपया भी नहीं देना होगा। खुद बिहार सरकार के वन एवं पर्यावरण मंत्री नीरज कुमार बबलू ने इसकी घोषणा की है। मंत्री ने कहा कि यह सुविधा एक सप्ताह के लिए रहेगी और लोगों को मुफ्त में प्रवेश करने की अनुमति होगी। सरकार के इस निर्णय के बाद दो से आठ अक्टूबर तक संजय गांधी जैविक उद्यान में लोगों का प्रवेश शुल्क नहीं देना होगा। हालांकि वाहनों की पार्किंग के लिए शुल्क देना होगा। बड़ी खबर, तेज प्रताप का तेजस्वी पर सबसे बड़ा हमला, लालू यादव को बंधक बनाकर दिल्ली में रखा है, राजद का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने का सपना पूरा नहीं होने देंगे। जी हां, लालू परिवार में छिड़ी जंग अब आखिरी मुकाम पर पहुंचती नजर आ रही है। लालू राबड़ी के बड़े बेटे तेज प्रताप ने कल तेजस्वी यादव पर सबसे बड़ा हमला बोल दिया। तेज प्रताप यादव ने कहा कि लालू यादव को बंधक बनाकर दिल्ली में रखा गया है, उन्हें पटना नहीं आने दिया जा रहा है। तेज प्रताप ने कहा कि जो लोग राजद का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने का सपना देख रहे हैं, उनका सपना पूरा नहीं होने देंगे। दरअसल तेज प्रताप यादव ने नया संगठन बनाया है, छात्र जनशक्ति परिषद। कल उस संगठन का प्रशिक्षण शिविर था। तेज प्रताप ने उसी शिविर में अपने समर्थकों को संबोधित करते हुए ये बातें कही है।
बड़ी खबर, महागठबंधन में फंसा पेच, कुशेश्वर स्थान सीट नहीं छोड़ेगी कांग्रेस, परंपरागत सीट पर उम्मीदवार उतारने का ऐलान। बिहार विधानसभा की दो सीटें खाली पर उपचुनाव के बाद महागठबंधन में रार ठन गई है। एक ओर जहां एन डी ए ने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, वहीं दूसरी ओर महागठबंधन में कांग्रेस और आर जे डी के बीच पेच फंस गया है। दरअसल कांग्रेस पार्टी अपनी परंपरागत सीट कुशेश्वर स्थान को छोड़ना नहीं चाहती है और आर जे डी इस बार दोनों सीटों पर ताल ठोकने की तैयारी कर रही है। शनिवार को कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा और राज्यसभा सांसद अखिलेश सिंह ने राजद के सामने ये स्पष्ट कर दिया कि कुशेश्वर स्थान सीट से कांग्रेस पार्टी अपना उम्मीदवार उतारेगी, इसीलिए पार्टी आलाकमान से बातचीत चल रही है। कांग्रेस पार्टी के बिहार प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा ने कहा कि पार्टी आलाकमान उम्मीदवार की घोषणा करेगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के पाँच हजार छह सौ बिरासी सरकारी स्कूलों में शुरू होगी नर्सरी की कक्षा, निजी स्कूलों से बेहतर सुविधा देने के लिए आठ करोड़ होंगे खर्च। जी हां, शिक्षा विभाग ने प्राइमरी स्कूलों के संग चल रही पाँच हजार छह सौ बिरासी आंगनबाड़ी के दो लाख से अधिक बच्चों की प्री प्राइमरी कक्षाएं नवंबर माह में शुरू हो जाएगी। इस दिशा में अनिवार्य तैयारियां पूरी कर ली गई है। अक्टूबर में इन आंगनबाड़ियों की सहायिकाओं को प्री प्राइमरी के बच्चों को पढ़ाने का विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा। सबसे खास बात यह होगी कि तीन से पाँच साल तक इन बच्चों पर प्रति बच्चे तेरह हजार आठ सौ दो रुपये खर्च किए जाएंगे। शिक्षा विभाग की तरफ से इन सभी प्री प्राइमरी कक्षाओं के संचालन से पहले इनके क्लासों में झूले, टेबल, कुर्सी, आकर्षक रंगीन किताबें, खेलकूद के सामान, साउंड बॉक्स आदि दिए जाने हैं। बिहार शिक्षा परियोजना इस दिशा में लगातार कार्य योजना को प्रभावित करने में लगा हुआ है। बड़ी खबर, सारण में बनेगा बिहार का सबसे बड़ा कार्गो टर्मिनल, जलमार्ग के जरिए कोलकाता और नेपाल से व्यापार में मिलेगा लाभ। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण की ओर से गंगा में जलमार्ग को सशक्त बनाने के लिए कराए जा रहे कार्य को दो हज़ार तेईस तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। गाय घाट निन्नी स्थित संस्थान में प्राधिकरण के अध्यक्ष जयंत सिंह ने यह बातें कही है। जयंत सिंह ने कहा कि सारण के कालू घाट पर बिहार का सबसे बड़ा टर्मिनल बनेगा। दस सितंबर से वहां कार्य आरंभ हो गया है। अगस्त दो हज़ार तेईस तक चौबीस माह के अंदर कार्य को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। बिहार में खत्म होगा बालू का संकट, पटना और भोजपुर समेत आठ जिलों में खनन के लिए टेंडर। जहां पिछले कुछ महीनों से बिहार में चल रही बालू की किल्लत अब जल्द ही खत्म हो जाएगी। राज्य सरकार ने इसके लिए बड़ी पहल की है। शुक्रवार को हुई कैबिनेट की बैठक में बालू खनन से जुड़े निविदा प्रक्रिया को हरी झंडी दे दी गई है। प्रदेश के आठ जिलों नवादा, वैशाली, अरवल, बक्सर, बांका, बेतिया, मधेपुरा और किशनगंज जिलों में शनिवार से ही बालू का खनन शुरू हो गया है। सरकार के इस कदम के बाद बालू की किल्लत दूर होने की उम्मीद है।
बिहार में चार से अठारह अक्टूबर तक पुलिस वालों की छुट्टी रद्द, पुलिस मुख्यालय ने जारी किया आदेश। जी हां, बड़ी खबर, बिहार के पुलिस मुख्यालय ने बिहार के पुलिस जवानों से लेकर अधिकारियों तक की छुट्टी कैंसिल कर दी है। दुर्गा पूजा को देखते हुए पुलिस मुख्यालय ने यह आदेश जारी किया है। पुलिस मुख्यालय की आई जी की तरफ से जारी किए गए इस आदेश में पटना सहित राज्य के सभी जिलों के एस एस पी और एस पी को यह निर्देश दिया गया है कि वह सिपाही से लेकर अधिकारियों तक की छुट्टी रद्द करे। दुर्गा पूजा को देखते हुए राज्य पुलिस के सभी पदाधिकारियों और कर्मियों की छुट्टियां चार अक्टूबर से अठारह अक्टूबर तक रद्द करने का आदेश दिया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार के सभी प्राइवेट स्कूलों को बड़ी राहत, सरकार ने मान्यता के लिए बढ़ाई तारीख। जी हां, बिहार के सभी प्राइवेट प्रारंभिक स्कूलों को सरकार ने बड़ी राहत दी है। सरकार ने सभी प्राइवेट स्कूल को मान्यता लेने के लिए आवेदन देने की तारीख बढ़ा दी है। अब निजी स्कूल प्रबंधक इकतीस नवंबर तक मान्यता के लिए आवेदन कर सकते हैं। बिहार शिक्षा विभाग की ओर से मुताबिक बच्चों के मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार उन्नीस की धारा अठारह और बिहार राज्य बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा नियमावली दो हज़ार इक्कीस नियम ग्यारह के प्रावधानों के तहत राज्य के सभी निजी प्रारंभिक विद्यालय को अनिवार्य रूप से मान्यता प्राप्त करने के लिए ऑनलाइन आवेदन करने का निर्देश दिया गया था। पहले आवेदन की तारीख तीस सितंबर तक तय की गई थी, लेकिन अब इसे बढ़ाकर इकतीस नवंबर तक कर दिया गया है। अगली बड़ी खबर, पटना में तीन सौ रुपये में दो घंटा करे गंगा की लहरों पर सैर। जी हां, गंगा के लहरों पर सैर की इच्छा रखने वाले सैलानियों के लिए अच्छी खबर है। फ्लोटापे क्रूजेज की ओर से आठ अक्टूबर से गंगा में एम वी अल्पा का संचालन किया जाएगा। तीन सौ रुपये में सैलानी दो घंटे तक गंगा की लहरों की सैर कर सकेंगे। जहाज का संचालन सप्ताह के सभी दिन दोपहर साढ़े चार बजे से शाम के साढ़े छह बजे तक किया जाएगा। जहाज दो घंटे के गंगा में छह किलोमीटर की सैर कराया जाएगा। और अंत की बड़ी खबर, बिहार प्रथम इंटर लेवल संयुक्त प्रतियोगिता मुख्य परीक्षा का लास्ट रिमाइंडर जारी। जी हां, बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने प्रथम इंटर लेवल संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार चौदह को लेकर लास्ट रिमाइंडर जारी किया है। बी एस एस सी के अनुसार अभी तक बारह सौ अठारह अभ्यर्थियों ने मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन फॉर्म नहीं भरा है। चार अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के बाद किसी भी अभ्यर्थियों का आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। बी एस एस सी प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा दो हज़ार चौदह में भाग लेने वाले अभ्यर्थी online B S S C dot com पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि लोजपा के चुनाव चिन्ह फ्रीज होने के पीछे सबसे ज़्यादा दोष किसका है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।